और नमस्कार, इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं मुरारी गुप्ता। दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्राकृतिक खेती के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले कई महीनों से प्राकृतिक खेती को लेकर लगातार बातचीत कर रहे हैं, किसानों से बातचीत कर रहे हैं। आखिरकार प्राकृतिक खेती की आवश्यकता हमको क्यों पड़ रही है, इसी विषय पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक डॉक्टर अशोक मलिक और स्तंभकार और शिक्षाविद डॉक्टर सुरेंद्र कुमार मिश्रा। आप दोनों का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। डॉक्टर मलिक, मैं सबसे पहले आपसे ही शुरुआत करता हूं कि ये जो प्राकृतिक खेती की बात हम लगातार कर रहे हैं तो ये क्या है, इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बताइए।
गुप्ता जी, सबसे पहले तो जिस तरह जो हमारे पुराने श्रोता हैं या दर्शक हैं वो जानते होंगे कि 1960 के दशक से पहले या 1970 से पहले पहले हमारा जो खेती करने का तरीका था वो ये था कि भाई हम स्थानीय बीजों का इस्तेमाल करते थे, फर्टिलाइजर का इस्तेमाल नहीं करते थे, इसी तरह से हम पेस्टिसाइड का या वीडीसाइड का इस्तेमाल नहीं करते थे। तो ये जो तरीका था खेती करने का, इसको हम कुछ हद तक प्राकृतिक खेती कह सकते हैं, लेकिन ये पूर्ण रूप से प्राकृतिक नहीं था। प्राकृतिक खेती हम ये जिस तरह हम उदाहरण के तौर पर देखें तो यदि हम जंगलों में जाते हैं तो वहाँ कोई आम का पेड़ है या जामुन का पेड़ है, उस पर पूरी तरह से फल लगे हुए हैं, उसको कोई खाद नहीं देता, कोई दवाई नहीं डालता। तो जो कम से कम संसाधन के द्वारा हम ना तो ज़मीन को ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं, ना ही उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ कर रहे हैं और ना ही केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ कर रहे हैं। तो इस कम से कम संसाधनों के प्रयोग से जो हम खेती करेंगे उसको प्राकृतिक खेती हम कहते हैं। और 1960 के पैंसठ के दशक तक भारत में यह पहले से जारी थी।
जी आ, मिश्रा जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि क्यों हमको प्रधानमंत्री जी को ये आह्वान करना पड़ रहा है कि सब लोग प्राकृतिक खेती की ओर लौटे? ऐसा क्या परिस्थितियाँ बनी है देश में कि क्यों हमको वापस पुरानी चीज़ों के लिए लौटना पड़ रहा है?
देखिए, विज्ञान और तकनीकी ने प्रगति की, लोगों ने भी प्रगति करनी शुरू की, जनसंख्या हमारी बहुत बढ़ी, हम ज़्यादा से ज़्यादा उपज लेने के चक्कर में ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो, इस कारण से पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करने लगे और केमिकल खाद का इस्तेमाल करने लगे। जो प्राकृतिक चीज़ें थी वो धीरे धीरे हम खो गए, खोते रहे। आज स्थिति ये बन गई कि बहुत सारी बीमारियां, बहुत सारे रोग, बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई, उन पर अंकुश लगाने के लिए हमें पुनः वापस आ रहा है। अब हमें प्रकृति की प्रयोगशाला में खेती करने पे जोर दे रहे हैं। क्यों? आवश्यकता इस बात की है कि हम स्वस्थ रहें। खाली पैदावार बढ़ाने से नहीं, हमें ये भी जरूरी है कि एक स्वस्थ रहना जरूरी है।
और उसके लिए हमें प्राकृतिक तौर पे आप जैसे हम योग को मानने लगे, पहले योग को नहीं मानते थे डॉक्टर को, लेकिन अब धीरे धीरे योग पे लोग यहाँ ही नहीं, भारत में ही नहीं, विश्व के अनेक देशों में योग को मानने लगे। तो इसी तरह से, क्योंकि योग प्रकृति से जुड़ा हुआ, वो प्रकृति के निवारण, इसीलिए प्रकृति के साथ अब खेती को भी जुड़ने की बात की जा रही है। हमारे यहाँ छोटे छोटे किसान हैं, अब वो भी ये महसूस करने लगे कि इससे बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं। लेकिन हमारे यहाँ 70 परसेंट खेती पे निर्भर है, 60 टू 70 परसेंट, और उसमें अभी भी 45 परसेंट लोग खेती के रोजगार से जुड़े हुए हैं। लेकिन इस सब के बावजूद इनकी समस्याएं विकट हैं, क्योंकि जो छोटी खेती वाला है वो सो ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार चाहता है। तो वो उस पैदावार पे तो ठीक है, पैदावार तो मिल गई, लेकिन उससे समस्याएं भी बहुत बढ़ी, शारीरिक समस्याएं, मानसिक समस्याएं वो बढ़ती जा रही हैं। उन पर अंकुश लगाने के लिए हमें प्रकृति के साथ जाना हो, इसलिए प्राकृतिक खेती पे जोर दिया जा रहा है।
आ, आ, मलिक साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जिस तरह प्राकृतिक खेती की हम बात कर रहे हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि प्राकृतिक खेती से जो प्रकृति है और धरती माँ, उनका भी दोनों का संवर्धन होता है। तो हम चूँकि किसान लोग भी इस कार्यक्रम को सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो किस तरह धरती और प्रकृति का इसके माध्यम से संरक्षण और संवर्धन कर सकते हैं?
हम्म, बहुत अच्छा।
देखिए, सबसे पहले तो हमें ये जानना होगा कि जो हमने अधिक उपज लेने के लिए रासायनिक खादों का प्रयोग किया या कीटनाशकों का प्रयोग किया, ये सारे फसल नहीं लेती है, ये आहिस्ता आहिस्ता मिट्टी में इकट्ठा होता रहता है। तो इससे हमारी जो मिट्टी है वो प्रदूषित हो गई और उसमें फिर जो भी हम अनाज पैदा करते हैं उस अनाज में भी इन रसायनों का कण आने लगा और जिससे कि आप देखेंगे कि पिछले 20-25 सालों में ही कैंसर बढ़ा है या हार्ट अटैक के केसेस बढ़े हैं, अदरवाइज इंडिया में इतने ज़्यादा नहीं थे।
बिल्कुल। जी।
तो इसके बहुत से कारण हैं, लेकिन एक मुख्य कारण यह है कि हमारी जो मिट्टी है, हमारा जो वातावरण है वो प्रदूषित हो गया और उसको प्रदूषण से बचाने के लिए हमें प्राकृतिक खेती की तरफ लौटना होगा।
वो प्रदूषित,
प्राकृतिक खेती में हम कम से कम जमीन के डिस्टर्ब करते हैं उसको। जिस तरह की वीड है वो हम वैसे खेती कर रहे हैं तो या तो वीडीसाइड के द्वारा उनको उखाड़ेंगे या उनको जला देंगे, लेकिन प्राकृतिक खेती में ऐसा है कि भाई वीड भी वहीं रहेंगे, जो हमारी फसल है वो भी वहीं रहेगी।
जी।
और ये जो खरपतवार हैं, ठीक है धरती से कुछ पोषक तत्व लेते हैं, लेकिन इसके साथ साथ नमी का संरक्षण भी करते हैं
हम्म,
जी।
और जमीन के ऊपर एक मल्च लेयर बनाते हैं जिससे कि पानी की आवश्यकता जो हमारी फसल की है
लेयर।
जी।
वो कम होती है। तो हमारा एक तो पानी की आपको, क्योंकि आज आने वाले समय में पानी की बहुत समस्या होने वाली है देश में।
बिल्कुल बिल्कुल।
जल, जल, जल संरक्षण पे ज़ोर दिया जा रहा
तो इस खेती में 30 प्रतिशत पानी की आवश्यकता है हमें।
हम्म हम्म।
दूसरा, हमारी मिट्टी जो प्रदूषित हो चुकी है और मिट्टी के साथ साथ जो भूमिगत जल स्रोत हैं वो भी प्रदूषित हो चुके हैं, उनको स्वस्थ करने के लिए आहिस्ता आहिस्ता प्राकृतिक खेती की तरफ लौटना होगा, जहां हम इन रसायनों का प्रयोग कम से कम करें और अधिक उपज की बजाय जो अच्छी गुणवत्ता की उपज है उस पर ध्यान दें।
जी। जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। आ, मलिक साहब, आप चूंकि नियमित रूप से लिखते रहे हैं और किसानों की बात, मिश्रा साहब, सर आपसे मैं जानना चाहता हूँ कि हर बार ये समस्या होती है कि जो खेती की लागत है वो नियमित लगातार बढ़ रही है और इसकी वजह जैसे आज मैं सुन रहा था डीएपी और यूरिया की लगातार कीमत बढ़ रही है, तो आपको लगता है कि जो प्राकृतिक खेती की हम बात कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं किसानों को जो कर्ज है उससे कहीं मुक्ति दिलाएगा ही?
मैं डॉक्टर मिश्रा। हम्म। नहीं, देखो दो चीज़ें हैं। पैदावार बढ़ी है लेकिन उसकी कीमत कम है। जो ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं, हम जो जैविक खेती कर रहे हैं, आज भी जैविक खेती की जो फसल होती है उसकी कीमत ज़्यादा है, डेढ़ गुना और दो गुना मिलती है।
जी। जी।
भले पैदावार कम हो रही है लेकिन उसकी कीमत ज़्यादा मिल रही है। तो किसान को इस बात पे भी सोचना पड़ेगा कि हमें जो रासायनिक तत्व हैं उनको न तो खा-, खाद्य सामग्री में और न खाद्यान्न पदार्थों में और न ज़मीन में मिलने दें। देखिए पहले क्या होता था, देसी गाय बैल सब साधन होते थे, अब ट्रैक्टर से सारी टेक्नोलॉजी बदल गई, स्थितियां बदल गई। पहले गाय का ग-, गोबर, गाय का मूत्र, उनको दे के बीज संशोधित किए जाते थे। जो चार स्तंभों की बात की गई उन्होंने, तो उसमें बीजामृत की बात की गई। ऐसा बीज बनाना जो गाय के गोबर और गाय के जो मूत्र से संशोधित करके बीज बनाया जाता था, वो बीज बिल्कुल शुद्ध होता था और जो भी बीज में किसी तरह का रोग भी होता वो रोग मुक्त हो जाते थे। जीवामृत की बात की गई। जीवामृत में था कि इसके जो है मूत्र और गोबर के द्वारा जो देसी गाय है, देसी गाय का विशेष रूप से उल्लेख किया गया है, तो उसमें उनके द्वारा जो ज़मीन में जो खाद तैयार की जाती है उसमें केचुए जो है जीव पैदा किए जाते हैं। वो जीव जो केचुआ है वो उर्वरक शक्ति को बहुत बढ़ाता है। वो एक, एक मतलब एक किलो केचुआ एक किलो, अ, जो है खाद तैयार कर देता है। तो स्थितियाँ आज लोग धीरे धीरे चाहे घरों में, गमलों में या जो जो फला फलदार वृक्ष लगा रहे हैं उनमें आज का ऑर्गेनिक पैदा कर। अब समस्या एक आ रही है यहाँ पे कि जो छोटे किसान हैं उनके लिए एक समस्या है। वो यदि प्राकृतिक खेती पे तो उनके पास पैदावार कम हो रही है, तो वो कैसे गुजारा करें, उनको जरूर इस पर विचार करना होगा कि धीरे धीरे ये जरूर उनको जानना है कि खेती भले में पैदावार कम हो रही है लेकिन उसकी कीमत आपको ज़्यादा मिल रही है और उसको धीरे धीरे लाना होगा। अब हम बहुत सारी चीज़ें ऐसी आ गए, जैसे मान लीजिए आच्छादन की बात की थी अभी कि एक परत होते, पहले होता था ढेंचा है, मूंग है, उड़द है, ये बोया जाता था और जब वो बोया जाता था उसको फसल में जैसे दो तीन महीने की फसल जैसे खड़ा होता था उसको ख-, फसल में जोत दिया जाता था, तो वो मिट्टी में एक लेयर बना देता था, वो एक खाद, ग्रीन खाद का, हरी खाद का काम करता था।
और उसे पूरा खाद, और उसमें एक और सबसे फ़ायदा था जो नमी की बात की, एक जब लेयर बन जाती तो उसमें 30 से लेकर 60 परसेंट पानी की जरूरत है। जो जल संरक्षण की बात की, आज हमारे यहाँ पानी की बहुत बड़ी समस्या हो, कहा जाता है कि अगला युद्ध कोई विश्व युद्ध होगा तो पानी के लिए होगा।
पानी के लिए, बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम प्रकृति के आधार पर ही तय है, इसलिए प्रकृति की खेती पे जोर दिया जा रहा है।
जी।
और जैसे नमी की बात की तो नमी भी आज जो पानी के संरक्षण की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्बादी हो रही है।
जी जी। डॉक्टर मिश्रा, मैं आपसे एक चीज़ और जानना चाहता हूँ कि सिक्किम को एक ऑर्गेनिक स्टेट के रूप में बड़ी पहचान मिली है, वहाँ के किसानों ने बड़ी मेहनत करके खुद को एक ऑर्गेनिक स्टेट के रूप में डेवलप किया है। किस तरह आप सिक्किम के विकास को और वहाँ की खेती को देखते हैं?
देखिए, एक तो बहुत छोटा स्टेट है, वहाँ की जितना एरिया है उसका सिर्फ 10 परसेंट ही खेती होती है, वो प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ, वहाँ कभी इस्तेमाल ही नहीं किया गया, कभी वहाँ कभी खाद इस्तेमाल नहीं की गई, न पेस्टिसाइड इस्तेमाल की गई। इस कारण तो इसके लिए उनका पर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा। उन्होंने देखा प्रकृति के साथ जुड़े। जो आंध्र प्रदेश है उसका उदाहरण दिया, आंध्र प्रदेश में बहुत सीमित मात्रा में ही यूज़ किया जा रहा है, खास करके हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में इनका ज़्यादा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा फसल लेने की उसमें ये ज़्यादा इस्तेमाल किया गया।
जी। जी। जी।
तो जो सिक्किम है वो प्राकृतिक प्रदेश है, विश्व में पहला ऐसा स्टेट है जहाँ केमिकल इस्तेमाल ही नहीं किए गए। आज वो हम प्रकृति के साथ, इसलिए उसका उदाहरण दिया जाता है, दुनिया में एकमात्र जो है पहला क्षेत्र है, स्टेट है पहला भारत का, जहाँ पे इस तरह का आ, कोई भी केमिकल इस्तेमाल नहीं किया जाता है, जैविक खेती की जा रही है। और प्रकृति की प्रयोगशाला पे ये जो खेती करने की बात कही है, उसको यदि हम बनाएंगे तो निश्चित रूप से मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से स्वस्थ होंगे। और पैदावार की बात है, हम अब तो इतना पैदावार करने लगे, हम दूसरे देशों को निर्यात कर रहे हैं, तो स्थिति देखना है कि हम कम से कम जो भी उत्पादन करें खेती में तो अच्छा करें, जिसके अच्छे परिणाम लोगों को मिले।
बिल्कुल डॉक्टर मिश्रा, आपने बिल्कुल ठीक फरमाया ये बात। सर, आप आपने एक चर्चा की थी देसी गाय को लेकर, तो सर डॉक्टर मलिक, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आप चूँकि पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं और पशुओं पर सिर्फ अध्ययन रिसर्च कर रहे हैं, देसी गाय का अपनी प्राकृतिक खेती में कितना महत्व है, क्यों महत्व है उसका?
ये हम सबको समझना होगा कि देसी गाय में जो प्राकृतिक खेती है उसमें हम किसी रसायनों का प्रयोग नहीं करते, ना ही उर्वरकों का प्रयोग करते हैं, ना ही ऑर्गेनिक खाद या जो केचुआ खाद है इसका प्रयोग किया जाता।
जी। जी।
तो इसकी जगह पे दो तत्वों का हम इस्तेमाल करते हैं, एक तो बीजामृत और एक जीवामृत।
जी।
जो जीवामृत है ये बेसिकली हम तैयार करते हैं गाय के गोबर से। जिस तरह आपने 10 किलो गाय का गोबर ले लिया, उसको 200 लीटर पानी में मिला दो, उसके बाद गोबर आपको ताज़ा लेना है और गाय का पुराना यूरिन, जिस तरह पेशाब है कि भाई 5-6 दिन पुराना है, हम इकट्ठा करते रहे किसी मिट्टी के बर्तन में, वो पुराना पेशाब तकरीबन 2 लीटर इसमें मिला दें हम, और इसके साथ साथ एक किलो बेसन और एक किलो गुड़ ये मिला के एक घोल तैयार करते हैं और इस घोल को ये 200 लीटर पानी में तैयार होगा।
हम्म। हम्म।
तो ये घोल एक एकड़ के लिए <clears throat> छिड़काव करने के लिए काफ़ी है, लेकिन इस घोल को तैयार होने में गर्मियों में कम से कम भी दो तीन दिन और सर्दियों में तीन चार दिन लगेंगे। तो किसान भाई को चाहिए कि भाई सुबह उसको अच्छी तरह से हिलाते रहें और फिर उसके बाद उसको ढक दें। तो हम तीन या चार दिन बाद इस 200 लीटर पानी का महीने में दो बार यदि खेत में छिड़काव करते हैं तो इससे एक तो सॉइल हेल्थ है, जो हमारी मिट्टी की सेहत है उसमें फर्क पड़ेगा, और इसके साथ साथ एक जो हमारे माइक्रोफ्लोरा हैं, जो जीवाणु मिट्टी में मौजूद हैं, उनमें ये जो स्वस्थ जीवाणु हैं उनको प्रमोट करेगी, ताकि आहिस्ता आहिस्ता हमारी जो ज़मीन है वो खाद के बिना भी मतलब अच्छी उपज देने के लायक हो जाए।
हम्म।
एक बात हम सभी को समझनी होगी कि जो पौधा पोषक तत्व लेता है वो अट्ठानवे प्रतिशत लेता है आपके वातावरण से, और केवल दो प्रतिशत पोषक तत्व ही पौधे को जमीन से चाहिए।
हम्म। जी।
तो यदि हम बगैर खाद बीज के भी इस जीवामृत के प्रयोग से आहिस्ता आहिस्ता प्राकृतिक खेती की तरफ लौटें तो एक तो इससे इनपुट कॉस्ट कम होगी, उत्पादन लागत कम होगी।
ज़ीरो।
जी।
क्योंकि आज समस्या ये है कि भाई फर्टिलाइजर है आपका, फिर आपने टिलेज काफ़ी करनी है, फिर उसका हैरोइंग करनी है, फिर वीडिंग करनी है, तो इस तरीके से किसान की उत्पादन लागत धीरे धीरे बढ़ती जाती है।
जी।
इसमें मजदूरी भी काफ़ी लगती है, और फिर यदि चार या पाँच महीने बाद वो फसल खराब हो जाए तो फिर किसान के पास लोन चुकाने के लिए कोई रास्ता नहीं होता।
हम्म। हम्म। पैसा नहीं, बिल्कुल।
और इसीलिए हमारे देश में हम देखते हैं कि भाई आत्महत्याएं भी बढ़ रही हैं।
बिल्कुल।
तो एक तो तरीका ये है कि भाई हमें उत्पादन लागत कृषि में कम करनी होगी, क्योंकि आज हमारे पास इतना अनाज है कि वो अनाज हमारे सारे गोदाम फुल हैं और हर वर्ष हजारों मीट्रिक टन अनाज खराब हो जाता
हम्म। जी।
खराब हो
है, सड़ जाता है।
हम्म।
और दूसरी बात जिस तरह बीजामृत की है, यह भी मतलब जो प्राकृतिक खेती है उसमें एक महत्वपूर्ण चीज है। इसमें हम 20 लीटर पानी में एक किलो गाय का ताज़ा गोबर या पाँच किलो गोबर ताज़ा आप एक कपड़े में ले लो और उसको कपड़े को बांध के और 20 लीटर पानी में छोड़ दो किसी प्लास्टिक के में।
जी। जी।
ये दो दिन तक आपने रखना है, फिर अच्छी तरह से उसका रस निकाल के उसको बाहर छोड़ दो।
जी जी।
इसी तरीके से एक लीटर पानी आप उसमें 50 एम एल
हम्म।
गोमूत्र।
जो चूना है एक लीटर पानी में 50 एमएल चूना मिलाएँ, उसको ओवरनाइट छोड़ दें और उस एक लीटर पानी को और साथ में एक लीटर यूरिन और वो 20 लीटर पानी, ये आपका बीजामृत तैयार हो गया है, जो कि फफूंदी नाशक जितने भी बीमारी हैं और साथ के साथ जो कीड़े हैं जिस तरह दीमक वगैरह की समस्या है, इससे बीजों को बचाता है।
हम्म। जी। जी।
तो हमने जब ये चीजें करके देख ली, बात यह है कि अभी तक इन चीजों पे शोध काफी कम हुआ है और आहिस्ता आहिस्ता कृषि विश्वविद्यालयों को इन पे शोध ज्यादा करना पड़ेगा ताकि हम एक वैज्ञानिक ढंग से ये कह सकें कि भाई हाँ, ये चीज किसान के लिए फायदेमंद है।
बिल्कुल।
प्राकृतिक खेती में हम केवल स्थानीय किस्मों का ही इस्तेमाल करते हैं और धरती को कम से कम डिस्टर्ब करते हुए बिना किसी रसायनों के अपने उत्पादन पूरा करते हैं।
बिल्कुल।
अब किसान भाई ये भी सोचते होंगे कि भाई एक तो ऑर्गेनिक खेती है और एक प्राकृतिक खेती है, इन दोनों में अंतर क्या है?
जी जी। जी।
देखो, इनमें समानता तो एक है कि भाई दोनों ही खेती की पद्धतियां किसी भी रसायन का प्रयोग नहीं करती, लेकिन इसमें अंतर यह है कि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग में जो जैविक खेती है उसमें केंचुआ खाद का प्रयोग करते हैं और देसी खाद का भी, जो गोबर की खाद या
बिल्कुल। जी।
हरी खाद।
हमारे हरी खाद है, इसका भी प्रयोग करते हैं और साथ के साथ खेत की बुआई, जुताई और वीडिंग ये भी काम करते हैं, तो इससे हमारी उत्पादन लागत बढ़ती है।
जी। करते हैं। बिल्कुल।
लेकिन प्राकृतिक तरीके से यदि हम खेती करेंगे तो उत्पादन लागत में काफी कमी आएगी। यदि हमारी उत्पादन लागत कम होगी तो फसल खराब होने पे भी किसान को उतनी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ये यदि भारत के परिप्रेक्ष्य में हम देखें तो पद्मश्री श्री सुभाष पालेकर जी ने 1990 के बाद भारत में प्राकृतिक खेती की शुरुआत की। उन्होंने कर्नाटक रैयत संघ के साथ मिलकर कर्नाटक में काफी कर रहे हैं वो, और अब उन्होंने ये दिखा दिया है कि भाई हम कम से कम उत्पादन लागत में भी अच्छा उत्पादन लेके कि, किसान को मुनाफा दे सकते हैं।
बिल्कुल।
आज आवश्यकता इस बात की है कि इन चीजों पे शोध, गहन शोध किया जाए देश के कृषि विश्वविद्यालयों में, ताकि हम और अच्छी तरीके से किसान को ये बात बता सकें।
जी आ, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा डॉक्टर मलिक। आ, सर मिश्रा साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि अभी बहुत सारी समस्याएं होती है कि देसी गाय को हम लोग छोड़ देते हैं, सड़क पर छोड़ देते हैं, वो दूध उसका जब ख़त्म हो जाता है तो ये बहुत बड़ी पूरी मुझे लगता है पूरे हिंदुस्तान की समस्या है, खासकर उत्तर भारत की।
जब प्राकृतिक खेती की हम बात कर रहे हैं तो और चूँकि देसी गाय का बड़ा महत्व इस खेती में है, तो आपको लगता है कि जो गाय को छोड़ने की जो परंपरा है वो कहीं ना कहीं से खत्म हो गई, कम हो गई? और उनकी
हाँ बिल्कुल निश्चित रूप से। देखिए पहले बैलों का इस्तेमाल होता था, अब सब ट्रैक्टर से खेती करने लगे।
जी।
जितने बैल हैं बछड़े हुए जो सब के सारे आवारा छोड़ दिए जाते हैं सड़कों पे, वो कम हो जाएगा।
हम्म। जी।
जितना हम प्रक-, ये जो जैविक खेती का जब करेंगे ना, जो प्रकृति की और जैविक दो बात की हम, जैविक खेती तो बहुत फ़ायदेमंद है।
जी। हम्म। जी।
जितना इनका गोबर ऐसे सड़कों पे आवारा घूम रहे हैं, बहुत सारे केस एक्सीडेंट हो रहे हैं, बहुत सारी समस्याएं आ रही हैं।
बिल्कुल। हम्म।
अब इस, इन सब का निदान भी इससे संभव होगा। जब हम प्रकृति के साथ जब अपने आप को जोड़ के देखते हैं तो प्रकृति बड़ा बैलेंस रखती है, प्रकृति हमेशा संतुलन रखती है।
हम्म। हम्म।
जो हम प्रकृति का जब संतुलन बिगाड़ते हैं तभी समस्याएं क्रिएट होती हैं।
हम्म।
आज बहुत सारी समस्याएं बढ़ी हैं, तो वो पुरानी खेती, परंपरागत खेती, लेकिन परंपरागत खेती तो करें, परंपरागत ज्ञान लें, लेकिन उसमें आधुनिकता को जोड़ें।
जी।
जैसे कि मलिक साहब ने कहा कि इस पे भी रिसर्च करने की ज़रूरत है।
जी। जी। बिल्कुल।
हम परंपरागत खेती तो करें, बहुत सारी चीज़ें हैं जो परंपरागत ज्ञान है उसको तो हासिल करें, लेकिन उसमें हमें नए नई चीज़ों को जोड़ने की ज़रूरत है, जिससे ये जो खास करके देसी गाय हैं इनका जो है, अ, सुरक्षा भी की जाए, उनका संवर्धन भी होगा और प्रकृति के साथ हम इनको ज़्यादा जोड़ पाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। आ, डॉक्टर मलिक, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, जिस तरह सरकार आ, लोगों को एमएसपी पर तय करती है गेहूं की, आ, बाकी दूसरी फसलों की, आपको लगता है कि कोई ऐसा कोई तरीका हो सकता है सरकार के पास कि जो प्राकृतिक खेती से जो उत्पन्न उत्पाद है उसको प्रमोट करने के लिए सरकार कुछ करे, कुछ सब्सिडी दे या कुछ उनको खरीदने के लिए कुछ सेंटर बनाए, तो वो किस तरह के उपाय हो सकते हैं?
आपने बिल्कुल जायज़ बात उठाई, क्योंकि प्राकृतिक खेती यदि किसान कर भी लेगा तो वो अपनी उपज को कहाँ बेचेगा, इसके लिए सरकार का आगे आना जरूरी है।
जी। हम्म, हम्म।
और आज हमारे विभिन्न राज्यों में प्रयोगशालाएं हैं जो कि आपके प्रोड्यूस को, उत्पाद को ऑर्गेनिक सर्टिफाई करती हैं।
हम्म, हम्म। जी।
आपके खेत को भी ऑर्गेनिक सर्टिफाई जो आपका स्टेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है वो करता है, और साथ में जो प्रोड्यूस है उसको सर्टिफाई करने के लिए हर स्टेट में एक लैब है।
जी।
तो एक तो किसान भाई को चाहिए कि वो सर्टिफिकेशन जरूर लें।
हम्म।
और एक दो योजनाएं हैं केंद्र सरकार की, एक तो राष्ट्रीय प्राकृतिक खेती योजना और एक राष्ट्रीय कृषि विकास योजना।
हम्म। जी। जी।
इन दोनों योजनाओं में भी किसानों को बहुत प्रोत्साहन दिया जा रहा है, सब्सिडी के रूप में भी, कि भाई आप आहिस्ता आहिस्ता प्राकृतिक खेती की तरफ लौटें, क्योंकि हमने जो ये हरित क्रांति है ये देखने के बाद आज ये समझ में आया है कि भाई ज़्यादा उत्पादन तो ले लिया, लेकिन हमने ज़मीन का स्वास्थ्य, पानी का
हम्म। जी। हम्म।
बिगाड़ दिया।
स्वास्थ्य और, और पर्यावरण को खराब कर दिया है, जिसको कि ठीक करना ज़रूरी है मानव के स्वास्थ्य के लिए।
जी। जी। आ, सर आखिरी सवाल इस कार्यक्रम का मैं आपसे डॉक्टर मिश्रा आपसे जानना चाहता हूँ कि लोगों को चूंकि ये सब चीज़ें सब हो गई, लेकिन लोगों को जागरूक कैसे करें, किसानों को जागरूक कैसे करें, इस फ्रंट पर किस तरह के काम होने चाहिए आपके हिसाब से?
जी जी। देखिए, दो चीज़ें हैं। <clears throat> किसान जागरूक, छोटा किसान, जो छोटे किसान हैं उनको जो पहली बात की है मलिक साहब ने कहा कि उनको, और आपने भी ये बात की कि उनको सुविधाएं और दी जाए, जो सर्टिफिकेशन उनको उनको सर्टिफिकेट बेच ले।
हम्म, हम्म।
लेकिन अभी भी लोग जागरूक हो गए हैं, जो इस तरह के हैं जैविक प्रोडक्शन कर रहे हैं, ऑर्गेनिक खेती जो कर रहे हैं, उनकी उनका मूल्य ज़्यादा मिल रहा है।
जी। जी।
लोग आजकल खुद खरीदने लगे हैं।
हम्म।
इवन then जो किसान बड़े हैं अपने लिए जैविक खेती ही कर रहे हैं वो, कि ये भाई तो अपने लिए है, बाकी ये तो मार्केट के लिए है, बेचने के लिए है लोगों के लिए।
जी जी जी। हम्म, हम्म।
तो अब ये चीज़ ये जब ये सोच में आ जाएगी, जब ये हमारे जहन में आ जाएगा, तो निश्चित रूप से जज्बा, जोश, जुनून बढ़ेगा कि नहीं, हमें प्रकृति के साथ जुड़ना है, हमें जैविक खेती के साथ जुड़ना है, हमें प्राकृतिक खेती के साथ जुड़ना है।
जी जी। हम्म, हम्म।
इसमें क्या है कि तो बजट जीरो हो जाएगा, लागत भी कम आ रही है इससे, और सब्सिडी भी मिल रही है, तो निश्चित रूप से दोहरा लाभ होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
सब्सिडी भी मिल रही है और आपकी लागत भी कम हो रही है, तो आप इस काम करने के लिए निश्चित रूप से प्रोत्साहित होंगे और किसान भी ये महसूस करेगा। किसान को तो लाभ होगा ही, आम आदमी को भी इससे फ़ायदा होगा, वो स्वस्थ होगा। जब लोग स्वस्थ होंगे तो देश भी स्वस्थ होगा, देश स्वस्थ होगा तो समाज स्वस्थ होगा, समाज स्वस्थ होगा तो राष्ट्र स्वस्थ होगा, राष्ट्र होगा तो मानवता स्वस्थ होगी।
बिल्कुल। आ, सर बहुत आ, आपने बहुत सुंदर ढंग से प्राकृतिक खेती को लेकर आप दोनों लोगों ने, हमारे मेहमानों ने बातचीत की और कितनी सुंदर ढंग से बताया कि प्राकृतिक खेती से पूरा समाज, पूरा देश, पूरी धरती माँ स्वस्थ होगी। तो निश्चित रूप से अब मुझे लगता है कि प्राकृतिक खेती के माध्यम से जो भारत का किसान है, कृषक है, वो एक समृद्ध देश का निर्माण कर सकता है। सर आप कार्यक्रम में आए, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you very much.
नमस्कार।